नमस्कार दोस्तों हिंदी मथुर्गीत वंग्यान में रिदय से स्वागत है दोस्तों जो मेरे चैनल में नय है वेक रप्या जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों आप सभी वीडियो को लाइक शेयर करें और बेल को जरूर दबाएं जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हेलो दोस्तों आज मैं आपको तुलसी विवाह के शुब मुहुरत और विवाहविद के बारे में विस्तार से बताऊंगे तो चलिए शुरू करते हैं तुलसी विवाह 2020 कार्तिक मास के शुक्ल पक्षी की एकादशी तिथी को तुलसी विवाह किया जाता है इसे देवठानी एकादशी के रूप में भी मनाया जाता है इस शालिय एकादशी 25 नौंबर को पड़ रही है इस दिन माता तुलसी का विवाह भगवान सालीगराम के साथ किया जाता है माना जाता है कि जो व्यक्दति तुलसी विवाह का अनुऊठान करता है उसे उतना ही पुनिप्राप्त होता है जितना करन्यादान से मिलता है शाली ग्राम विश्णु जी का ही एक अवतार माने जाते हैं इसके पीछे एक पौरानिक कथा प्रचलित है आईए पढ़ते हैं ये कथा पौरानिक कथा के अनिसार एक बार तुलसी ने विश्णु जी गुस्से में आकर शाप दे दिया था जिसके चलते वो पत्थर बन गये थे इस शाप से मुक्त होने के लिए विश्णु जी ने शाली ग्राम का अवतार लिया इसके बाद उन्हेंने माता तुलसी से विवाह किया ऐसा कहा जाता है कि मा लक्ष्मी का अवतार माता तुलसी है कई जगहों पर द्वादशी के दिल तुलसी विवाह किया जाता है आईए जानते हैं शुब मुहुर्त और विवाह के पूजन विधी विवाह की पूजन विधी तुलसी विवाह के लिए तुलसी के पौधे के चारो और मंडब बनाना होगा फिर तुलसी के पौधे को एक लाल चुन्री अर्पित करें, साथ ही सभी श्रिंगार की चीज़ें भी अर्पित करें इसके बाद गनेश जी और शाली ग्राम भगवान की पूजा करें शाली ग्राम भगवान की मुर्ति का सिंगासन हाथ मिलें फिर इनकी साथ परिक्रमा तुलसी जी के साथ कराएं। आर्ती करें और विवाह के मंगल गीत अवश्य गाएं। तुलसी जी के साथ परिक्रमा तुलसी जी के साथ करें। करें।